हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं scaffolding के toolbox talk मीटिंग के बारे में। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये जो toolbox talk मीटिंग होती है इसके लिए हमें काफ़ी कम समय मिलता है और ये जो है ये हम जॉब को स्टार्ट करने से पहले हमें कंडक्ट करना होता है। अब इसमें क्या बातें जो है हमने डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि इसके लिए टाइम बहुत ही कम होता है, मतलब पाँच मिनट हो या फिर दस मिनट हो, मतलब मैक्सिमम दस मिनट जो है आपके पास होते हैं और कम से कम जो है वो पाँच मिनट होते हैं। अब इसी समय में जो है आपको ये जो टॉपिक है ये अच्छे से कवर अप करना है। तो इसमें क्या-क्या बातें जो है आपको डिस्कस करना चाहिए वही toolbox talk में आपको डिस्कस करना है। जैसे कि scaffolding है, तो scaffolding के बारे में जो है आपको उनको बताना होता है। साथ ही साथ scaffolding का काम करते वक्त जो है उसमें कौन से हज़ार्ड का आपको सामना करना पड़ सकता है, उसके लिए क्या प्रिकॉशंस लेना है, ये सारी बातें जो है toolbox talk के ज़रिए जो है वर्कर लोगों को आपको बताना होता है। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि scaffolding की डेफिनेशंस क्या है। scaffolding एक टेम्पररी स्ट्रक्चर है जिसकी वजह से आपको एक्सेस प्रोवाइड किया जाता है, जिसकी वजह से आपको वर्क प्लेटफॉर्म दिया जाता है आदमी को काम करने के लिए। या फिर scaffolding का जो यूज़ है वो सपोर्ट के तौर पर भी किया जाता है, जैसे कि मटेरियल सपोर्ट के लिए उसका यूज़ किया जाता है, प्लांट और इक्विपमेंट के लिए भी सपोर्ट का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए देखते हैं कि scaffolding एक्टिविटी के वक्त हमें कौन से हज़ार्ड का सामना करना पड़ता है और उसमें क्या हज़ार्ड होते हैं। तो सबसे पहले है फॉल्स फ्रॉम एलिवेशन, एलिवेशन से गिरने का खतरा, स्ट्रक बाय इलेक्ट्रोक्यूशंस। थर्ड है स्कैफोल्ड कोलैप्स, पूरी की पूरी स्कैफोल्ड जो है वो कोलैप्स हो सकती है। बैड प्लैंकिंग, यानी कि जो प्लैंक्स है अगर आपने बराबर अगर नहीं रखे हैं तो भी वो एक हज़ार्ड है। फिर है फॉलिंग ऑफ मटेरियल, कोई भी जो चीज़ है scaffolding के ऊपर से नीचे गिर सकती है। फॉलिंग ऑफ टूल्स, कोई भी लूज मटेरियल या फिर टूल्स अगर आप यूज़ कर रहे हो तो वो भी टूल्स ऊपर से नीचे गिरने का खतरा है। लूज सॉइल, अगर सॉइल लूज है उसके ऊपर अगर आप स्कैफोल्ड बना रहे हो तब भी वो स्कैफोल्ड गिरने का खतरा है, यानी कि लूज सॉइल जो है वो एक हज़ार्ड है। एक्सकैवेशन नियर द स्कैफोल्ड, यानी कि जहाँ पर भी स्कैफोल्ड खड़ी की गई है उसके नज़दीक अगर मान लो कोई एक्सकैवेशन होता है तब उस एक्सकैवेशन से वो स्कैफोल्ड गिरने का खतरा है, यानी कि एक्सकैवेशन नियर द स्कैफोल्ड ये एक हज़ार्ड है। इनकॉम्पिटेंट स्कैफोल्डर, यानी कि जो स्कैफोल्डर नहीं है, जिसको उस काम के बारे में जानकारी नहीं है, उसके अलावा अगर मान लो दूसरा कोई पर्सन scaffolding का काम करता है जिसके पास उसकी कॉम्पिटेंसी नहीं है, वो भी एक खतरा है, यानी कि इनकॉम्पिटेंट स्कैफोल्डर। तो चलिए देखते हैं कि scaffolding के वक्त कौन से प्रिकॉशंस लेने की आपको ज़रूरत है। तो सबसे पहले देखते हैं कि प्रोटेक्शंस फ्रॉम फॉल्स, यानी कि गिरने से बचने के लिए आपको क्या करना है। तो गिरने से बचने के लिए आपको सबसे पहले गार्डरेल लगानी है। तो गार्डरेल में क्या-क्या आता है, तो टू बोर्ड्स आते हैं, मिड रेल आते हैं, टॉप रेल आते हैं। इस प्रकार आपको गार्डरेल करना है ताकि कोई भी पर्सन्स को ऊपर से नीचे गिरने से आप बचा सको।
और सेकंड आता है पर्सनल फॉल अरेस्ट सिस्टम, उसमें आता है एंकरेज, यानी कि आप जहां पर काम कर रहे हो उसका एंकरिंग पॉइंट सही होना चाहिए। जो भी आप जहां पर भी scaffolding का काम कर रहे हो उसके लिए प्रॉपर लाइफलाइन होनी चाहिए ताकि आप अपना फुल बॉडी हार्नेस उसमें हैंग कर सको। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा scaffolding के tool box talk मीटिंग के बारे में। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।